नंबर चार, बच्चों में जो बुराइयां पैदा होती हैं उनमें क्या है? और एक बुराई आपस के झगड़े। बच्चे आपस में लड़ते हैं और बच्चे सब एक साथ तो पैदा होते ही नहीं, एक के बाद एक। बाद वाले जो बच्चे होते हैं उनसे पुराने बच्चे जलने शुरू हो जाते हैं। अभी एक बच्चा था, चार पाँच साल का हो गया, और एक बच्चा घर में आया। अब वो देखता है अब डिवीजन होने वाला है, माँ उस बच्चे को प्यार कर रही है, मेरा प्यारा बच्चा मेरा। अब ये देख रहा है दूर से, ये आके इसमें ढंग नहीं है, वो आके उसको लेने की कोशिश करता, खींचने की कोशिश करता है। तो माँ उसको क्या करती है, झिड़क के, अरे बदतमीज़ कहीं का, ऐसे लेते हैं नालायक, हट, उसको नुकसान पहुंचाएगा तू। और फिर और वो रोने लगता तो और उसको प्यार करती है। ये दूर से खड़े रह के देखता है कि एक ज़माने में हम भी इस जगह हुआ करते थे, हाँ, आज हमारी कुर्सी पे कोई दूसरा बैठा हुआ है। तो ये जो सुलूक देखता है तो एक फितरी चीज़ है कि उसके अंदर उसके लिए हसद पैदा होता है और वो गैर शऊरी तौर पर उसको अपना दुश्मन समझ लेता है। ये मेरा कॉम्पिटिटर है, ये मेरी अपोजिशन पार्टी है। और फिर बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि माँ किचन में होती है, ये जाके उसको मारता है, ऐसा भी होता है। वो उससे नफ़रत करता है, वो ये समझता है कि इसकी वजह से मेरा सब कुछ बुरा हो रहा है। माँ बाप का काम ये होता है कि छोटा जो बच्चा अभी पैदा हुआ है उसकी मोहब्बत के साथ साथ उस बच्चे को भी करीब करें और उसको इसका दोस्त बनाने की कोशिश करें। देखो तुम्हारा बड़ा भाई है, है ना, उसको प्यार करो, तुम इसको प्यार करो। देखो ये तुम्हारे लिए गिफ्ट लाया है, देखो तुम उसको कुछ दिला के उसको कहे बच्चे को गिफ्ट दो। तुम आप क्या करें, उसको आप बोलें बेटा देखो तुम्हारा छोटा भाई है ना, उसके लिए तुम गिफ्ट लो, मैं पैसे देता हूँ। और उसको गिफ्ट दिलाया और उसको भी दिलाया कुछ, नहीं कि मुझको तो कुछ दे रहे नहीं, मैं उसको क्यों दूँ। उसको एक खिलौना लिया, उसके लिए दूसरी चीज़ ली और बोलो तुम्हारी तरफ से ये छोटे भाई के लिए गिफ्ट। जब वो देगा तो उसका दोस्त बनेगा। एहसान दोस्ती पैदा करता है। जब वो खुद अपनी तरफ से गिफ्ट देगा तो वो खुद भी मोहब्बत करेगा। इस तरह से करना। फिर थोड़े बड़े होंगे फिर तो लड़ना वाजिबी है, किसी न किसी वजह से। ये तकिया मेरा है, वो तो मेरा तकिया है, हाँ ये चीज़ मैं लूँगा। अगर बुक्स हैं, नोटबुक्स हैं, पेन कोई है, एक को दिया तो दूसरा लड़ेगा उसके साथ में। घर में पहले मैंने लिया था, अब्बा पहले मैंने लिया था, पहले इसने मुझको मारा, पहले उसने मुझको मारा, मैंने ऐसा बोला तो उसने तमाचा लगा दिया। हम ऐसे वक्त में क्या करते हैं, हम बाज़ औक़ात गलतियाँ कई करते हैं इसमें। नंबर एक, हम हमेशा बड़े की पिटाई करते हैं। तू बड़ा है ना, तेरे को अकल है ना, वो छोटा है ना, वो तो लेकिन उसने मुझको मारा, उसने गाली दी, आप उसको कुछ नहीं बोल रहे, मुझको बोल रहे।
बाज़ औक़ात ये भी होता है। बाज़ औक़ात ये होता है कि हम बेबुनियाद पिटाई कर देते हैं, गलती एक की होती है, दोनों की पिटाई करते हैं। इंसाफ के साथ झगड़े छुड़ाना, इंसाफ के साथ उन दोनों के झगड़ों को ख़त्म करना, उनके अंदर आपस में मोहब्बत पैदा करने के असबाब इख्तियार करना, एक दूसरे को बताना देखो तुम बड़े भाई हो, तुमने उनका एहतराम इज़्ज़त करना, बदतमीज़ी इनके साथ नहीं करना, देखो ये छोटा भाई तुम्हारा है, ये छोटी बहन तुम्हारी है, तुम दोनों भाई हो, ये बहन तुम्हारी है, तुम दोनों ने मिलके इसकी सिक्योरिटी करना चाहिए, तुम इसके भाई हो, देखो कितनी प्यारी बच्ची, इसके लिए दो दो भाई हैं और कितना मोहब्बत करते हैं उस। आप उनको फीड करो इस तरह से, उनको नेगेटिव बात मत बोलो, पॉजिटिव बात बोलो। आप उनके जहनों में डालो कि देखो कितना तुम्हारे भाई प्यार करते हैं, तो वो भी बोलेंगे, वो नहीं भी करते होंगे या उनको नाराज़गी भी होगी तो वो क्या करेंगे, उसके साथ मोहब्बत करेंगे। इनकरेजमेंट और इस तरह का पॉजिटिव मैसेज देना बच्चों को, वो ले लेते जल्दी, वो ज़्यादा उसमें मुनाजात नहीं करते हैं। उनको थोड़ा सा आप प्यार दे दो और उनको एक सही बात बता दो, मानते उसको। तो ये भी एक बड़ा मसला है कि बच्चों में हसद और बुग़्ज़ और दुश्मनियाँ पैदा होती हैं बचपन ही से, और बाद की ज़िंदगी में ये चीज़ें बढ़ भी जाती हैं, जायदाद के झगड़ों पे जाके ख़त्म होती हैं। या माँ बाप से एक बच्चा नाराज़ रहता है कि आपने हमेशा उसका ख्याल रखा, मेरा नहीं रखा, और इस तरह के झगड़े उनमें आपस में भी दुश्मनियाँ होती हैं। तो बच्चों में आपस में जो बार बार छोटी छोटी चीज़ पे वो लड़ेंगे, खेलेंगे लड़ेंगे, पढ़ेंगे लड़ेंगे, बैठेंगे लड़ेंगे, कुछ भी करेंगे लड़ेंगे। आप लोगों को ये कोशिश करना चाहिए, हमको ये कोशिश करना चाहिए कि बच्चों में आपस में मोहब्बत कैसे पैदा हो, उनको आपस में दोस्त कैसे बनाया जाए, ये बहुत ज़रूरी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला तबाग़दू वला तहासदू वला तदाबरू, आपस में एक दूसरे से दुश्मनी मत रखो, आपस में एक दूसरे से हसद मत करो, आपस में एक दूसरे को पीठ मत दिखाओ, ताल्लुक़ कता मत करो। वकूनु इबादल्लाहि इख़वाना, बल्कि तुम ए अल्लाह के बंदो आपस में एक दूसरे के भाई भाई बन जाओ, या तुम अल्लाह के बंदे और आपस में एक दूसरे के भाई बन जाओ। तो यहाँ पर जो है ये हदीस हमको बताती है कि मुसलमानों का, उम्मत का मिजाज क्या होना चाहिए। तो सगे भाई हैं उनका मिजाज क्या होना चाहिए, बहनें हैं उनमें आपस में मिजाज क्या होना चाहिए। तो आपस के झगड़े बच्चों के छुड़ाना और उनको एक दूसरे से मोहब्बत करने वाला बनाना, ये बचपन ही से माँ बाप का तरीक़ा होना चाहिए। आपके दो बच्चे हैं तो ये आप ये ना करें कि एक को करीब किए और दूसरे को दूर बिठाए। आप एक को इधर लिए, एक को इधर लिए, और आप कोई किस्सा उनको पढ़ के सुना रहे, कोई हदीस पढ़ के सुना रहे, और इसको भी प्यार किया उसको भी प्यार किया।
और दोनों को आपस में एक दूसरे से मोहब्बत करने वाला बनाया। ये अगर आप करते हैं, अक्सर इंसाफ जो है ये आपस के झगड़ों को ख़त्म भी करता है, ये भी ज़रूरी है। तो इस हदीस को इमाम अल-बुखारी ने रिवायत किया किताबुल अदब हदीस नंबर छः हज़ार पैंसठ और सही मुस्लिम किताबुल बिर्र वस्सिला वल आदाब हदीस नंबर दो हज़ार पाँच सौ अट्ठावन। तो इस हदीस से ये बात मालूम होती है कि मुसलमान आपस में एक दूसरे के भाई हैं और उनमें आपस में दुश्मनी, हसद और क़ता ताल्लुक़ नहीं होना चाहिए।